नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में इंग्लिश ग्रामर में, जिसमें हमने Adjective को डिटेल से स्टार्ट कर रखा है, उसकी फिफ्थ वीडियो जिसमें हम Distributive Adjective क्या होता है इसको हम देखने वाले हैं। अच्छा, इससे पहले वाली जो चार वीडियोस आ चुकी हैं Adjective की, या फिर कहूं प्रोनाउन को हमने कंप्लीट कर लिया है उसकी सारी वीडियोस, और या फिर कहूं जो बेसिक्स हमने कंप्लीट कर लिया इंग्लिश ग्रामर का, इन सब वीडियोस की जो पीडीएफ है वो कहां मिलेगी? तो मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की क्या आप सभी वीडियोस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के अपने Adjective को स्टार्ट करते हैं। हमने जैसे पैटर्न बना रखा है कि Adjective को हम स्टार्ट कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Adjective जो है वो क्या काम करता है, उसकी डेफिनेशन क्या है, ताकि ये चीज ना दिमाग में हमें रहे कि Adjective का पर्टिकुलर काम यही है। तो Adjective कहते किसको है? तो एक Adjective जो है वो एक वर्ड है जो यूज किया जाता है क्वालिफाई करने के लिए। किसको क्वालिफाई करने के लिए? नाउन को या प्रोनाउन को। ये क्वालिफाई का मतलब क्या होता है? क्वालिफाई का मतलब होता है विशेषता बताना। विशेषता इन द सेंस, भाई आपने किसी की तरफ इशारा कर दिया या फिर किसी का कलर बता दिया, किसी की शेप बता दी, तो ये सारी चीजें जो हैं वो विशेषता के अंदर ही इंक्लूड हो जाती हैं। तो इसलिए इन सबको हम कहते हैं Adjective. क्लियर? अभी एग्जाम्पल के थ्रू भी हम समझेंगे। फिर बात करते हैं कि Adjective के कुछ टाइप्स भी होते हैं क्या? बेशक होते हैं। और अब तक आपने देखा हो हमने proper adjective, numeral adjective, possessive adjective, demonstrative adjective, ये चार टाइप्स जो हैं हम कर चुके हैं, अब तक ये कंप्लीट हो चुके हैं और हर एक की अलग अलग वीडियो मैंने बनाई है। तभी ये क्यों किया है? क्योंकि आपको लगता हो कि मुझे इस टाइप का Adjective समझ में नहीं आता, तो आप तुरंत गए, आपने वो वाली टाइप की वीडियो देख ली, आपको पूरी वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। तो आपकी सहूलियत के लिए हर एक टाइप की अलग अलग वीडियो मैं बना रहा हूं। और आज हम अपनी इस वीडियो में Distributive Adjective को देखने वाले हैं। फिर उसके बाद क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव, एम्फेटिक, इंटेरोगेटिव, फिर जो बच जाएंगे, सबसे इंपॉर्टेंट यही है मिसलेनियस, जो बच जाएंगे हम मिसलेनियस के अंदर कवर करेंगे। और मैं ये कह सकता हूं कि Adjective की जो मेन जान है वो मिसलेनियस के अंदर है। ऐसा नहीं कहूंगा कि इनके अंदर नहीं है, ये बहुत आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कराएंगे, आप इनके बिना तो इस मिसलेनियस से पहुंच ही नहीं सकते। और मैं एक एडवाइस ये देना चाहूंगा कि आप अगर पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो ये बेटर रहेगा कि आप पिछली वाली वीडियो देख रहे हैं। मैंने आपको लगभग प्रोनाउन कंप्लीट, मतलब लगभग क्या, वो तो कंप्लीट ही करवा दिया प्रोनाउन, और इसका हाफ पोर्शन हमने, लगभग हाफ पोर्शन हमने Adjective का कंप्लीट कर लिया। फिर हम यहाँ पर इसके बाद वर्ब को करेंगे और वर्ब के बाद हम टेंस पे जाएंगे। देखिए आपका जो ग्रामर से रिलेटेड जितना भी एग्जाम में पोर्शन आता है वो आप बहुत आसानी से क्लियर कर पाएंगे बिना किसी कोचिंग के। आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से इतनी सारी चीजों को, मैं कह रहा हूं कि आपको नोट्स खुद बनाने चाहिए डाउनलोड करने की बजाय कि मैं पीडीएफ आपको दे रहा हूं तो आप पीडीएफ डाउनलोड करने में लगे हो। तो अगर आपने अपनी पेन कॉपी नहीं चलाई ना, तो आपने भले ही वो पीडीएफ डाउनलोड कर ली तो वो व्यर्थ है, कोई फायदा नहीं है उस चीज का।
तो खैर ज्यादा लेक्चर नहीं देते हैं, अपने कॉन्सेप्ट पे फोकस करते हैं। तो आज हम स्टार्ट करते हैं अपने Distributive Adjective को। Distributive Adjective कहते किसको है? देखिए Distributive Adjective क्या करते हैं, वो किसी वस्तु, किसी वर्ग की प्रत्येक वस्तु यानी हर एक वस्तु यानी व्यक्ति को संबोधित करता है और उसे हम कहते हैं Distributive Adjective. अगर आप इसके नाम को अगर गौर से देखें, डिस्ट्रीब्यूट करना, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब यानी विभाग करना, उसको कहें कि विभाजन कर देना, अलग-अलग कर देना। तो इसी से समझ जाओ, अलग-अलग कोई झुंड था उसको अलग-अलग कर दिया, विभाजन कर दिया उसका, तो ये Adjective का, ये Distributive Adjective का काम है। अब आपको याद हो तो हमने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन भी कर रखा है। पिछली वीडियो के अंदर हमने डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective किया था और साथ ही साथ मैंने आप लोगों को बताया था कि डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भी होता है। वो हमने डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की वीडियोस के अंदर हम उसको, उस कॉन्सेप्ट को देखा था, क्योंकि कुछ एक कॉन्सेप्ट जो Adjective में है वही सेम टू सेम प्रोनाउन के अंदर भी है। और हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि भाई कोई जो वर्ड है वो Adjective है या वर्ड है, मतलब Adjective है या प्रोनाउन है। फॉर एग्जाम्पल मैं ये दिस या अगर यहां पे लिख दूं तो आपसे पूछूं कि ये दिस डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective है या डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। अब यहां पर ये कैसे चेक किया जाता है? सिंपल सी बात है, अगर इस वर्ड का सेंटेंस में किस तरीके से यूज हुआ है उस बिहाफ पे बता पाएंगे। यहां पर अकेला वर्ड लिखा है, इसको हम नहीं बता सकते, इसको तो हम डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भी बोल सकते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective भी बोल सकते हैं। सेम जो फंडा है वो Distributive Adjective में अप्लाई होता है। और प्रोनाउन की एक वीडियो के अंदर हमने, जहां हमने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन करे थे, वहां पर मैंने आप लोगों को इस तरीके की फॉर्मूला कह लो या एक रूल कह लो, ये मैंने आप लोगों को बताया था। मैंने कहा था कि ईच, ईदर, नीदर, ये सारे अभी डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, ये ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। आप सोचोगे कि सर Distributive Adjective करा, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन नहीं, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है। और आप सोचोगे कि सर Distributive Adjective करा रहे हो आप, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन कहां से ले गए आगे उसके अंदर, या फिर प्रोनाउन का कॉन्सेप्ट कहां से आ गया इसके अंदर। अभी थोड़ा सा धैर्य रखो, सारी चीजें क्लियर होंगी। अगर आपने पुरानी वीडियो देख रहे हैं तो आपको एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होगा। अगर आप नए इस वीडियो को देख रहे हैं तो मुझे लगता है कि सारी चीजें आपके सर के ऊपर से जाने वाली है। फिर भी अपने टाइम को सही से यूटिलाइज करो और पिछले वाली वीडियोज को जाकर देखिए। तो यहां पर देखिए ईच, ईदर, नीदर, ये प्रोनाउन है। और फिर मैंने कहा था ईच, ईदर, नीदर आएगा तो इसके बाद ओ प्रीपोजिशन आएगी, फिर प्रोनाउन आएगा, नाउन आएगा, नाउन भी प्लूरल होगा, फिर वर्ब आएगी, वर्ब क्या होगी, वर्ब सिंगुलर होगी। फिर अगर इसके बाद प्रोनाउन या Adjective यूज करके तो वो सिंगुलर यूज होंगे। क्यों ऐसा बोला था मैंने? मैंने ऐसे बोला था इसलिए क्योंकि जो ऑफ प्रीपोजिशन होती है ये दो काम करती है। ये प्रीपोजिशन दो काम करती है, एक तो किसी के ऊपर अधिकार जताने के लिए या फिर एक सिलेक्शन के लिए, ठीक है, सिलेक्शन के लिए। अभी यहां पर ये जो प्रीपोजिशन है ऑफ, ये सिलेक्शन का काम नहीं करवा, आ, मतलब अधिकार का काम नहीं करवा रही है, ये यहां पर सिलेक्शन का काम करवा रही है। अब जब सिलेक्शन यानी चूज, चूज हमें करना होता है, किसी चीज में हमें चुनना होता है, तो मुझे एक बात बताओ, आपके सामने कोई अगर एक चीज रखी है तो आप इसमें से क्या चुन लोगे? क्या बेशक आप नहीं चुन सकते उसमें से, आप वहां पर कोई भी चॉइस नहीं है आपके सामने। अगर वही चीज आपको कहीं कि दो चीजें आपके सामने रखी हैं, मतलब दो शर्ट्स आपकी रख दी, तो आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हो। आपके पास यहाँ पे सिलेक्शन करने के लिए ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो सिलेक्शन कब होता है? जब कोई चीज एक से ज्यादा हो तब। तो यहां पर देखिए ये ऑफ प्रीपोजिशन है, सिलेक्शन का काम करवाने आ रही है, तो इसके बाद जो भी नाउन आएगा वो प्लूरल ही तो होगा, इसलिए प्लूरल लिखा जाता है। ये वर्ब सिंगुलर इसलिए लिखी जाती है क्योंकि ये अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, और यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो प्रोनाउन यानी ये ईच इधर नीदर बने हुए हैं, और ये एक एक करके बात करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करके बात करते हैं। तो जब एक एक करके बात करते हैं तो वर्ब भी सिंगुलर ही तो आएगी। और नाउन, ये प्रोनाउन और Adjective जो है वो इसी ईच इधर नीदर को ही प्रेजेंट कर रहे होते हैं, इसलिए ये भी सिंगुलर ही आते हैं। मैंने ये सारा तामझाम क्यों किया है, अभी थोड़ा सा आपको सब्र रखना है, जैसे ही हम प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे तब आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आएगा। और अब एक चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि अगर ईच ईदर नीदर के तुरंत बाद अगर नाउन आ जाए तो इसको बोलेंगे हम Distributive Adjective, और इनके बाद अगर कोई दूसरा शब्द आ जाए, वर्ब आ जाए, तो हम इसको बोलेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। इसको ध्यान रखना। वर्ब की जगह मैं कहूंगा कि तुरंत बाद कोई और दूसरा शब्द आ जाए, जैसे यहां पर देखिए मैंने लिखा each boy, each boy, each boy मैंने लिखा, तो ये ईच जो है इसके तुरंत बाद आपने देखा एक नाउन आया हुआ है, ये नाउन आया हुआ है, तो ईच यहां पर क्या होगा, ये होगा Distributive Adjective. लेकिन अगर मैं ये कहूं कि ईच मैंने लगाया और इसके बाद ईच ऑफ द बॉयज अगर मैंने कर दिया, अब देखिए ईच के तुरंत बाद क्या आ गया आपके सामने, ईच के तुरंत बाद क्या आया हुआ है, ऑफ प्रीपोजिशन आई हुई है, कोई नाउन, कोई नाउन तो नहीं आया, तो इसलिए ईच जो है यहां पर प्रोनाउन बन जाएगा, ये प्रोनाउन हो जाएगा। क्लियर हुआ? तो यही ये एक लाइन आपको बताने की कोशिश कर रही है। एक बार जरा हम इसके प्रैक्टिस को देख लेते हैं, फिर ये कॉन्सेप्ट और अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपके सामने एक सेंटेंस लिखा हुआ है, E every of these students have qualified the exam. अगर मैं इस सेंटेंस को ब्रेक करने की बात करूं तो ये ऑफ हो जाता है प्रीपोजिशन, और स्टूडेंट्स जो हैं इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाते हैं, और दीज इनकी तरफ इशारा करने वाले डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective हो जाते हैं। हैव हेल्पिंग वर्ब है, क्वालिफाइड मेन वर्ब है, क्वालिफाइड what exams, exam यहां पर आपके सामने ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। अब बात करें कि कोई ऐसी वर्ब नहीं है जिसको अपना सब्जेक्ट ना मिले, तो ये सब्जेक्ट बनाने के लिए इस एवरी के पास जाएगा। अब ये एवरी के पास जाएगा ना, तो एवरी में एक दिक्कत है, जो मैंने आप लोगों को ना ईच इधर नीदर जो कराए हैं वो डेमोन्स्ट्रे Distributive Adjective भी हो सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन भी हो सकते हैं, लेकिन ये एवरी जो है ना ये सिर्फ और सिर्फ Adjective रहेगा, ये कभी भी सब्जेक्ट नहीं बन सकता। फिर से समझिए, देखिए ईच ईदर नीदर एवरी, जब ये इन सब की अगर मैं बात करूं ना तो ये हमेशा Adjective रहेंगे, जब अगर इसके साथ हमने एवरी भी इनके साथ मिला दिया, लेकिन अगर एवरी को अगर मैं बाहर कर देता हूं, अगर एवरी को अगर मैं बाहर कर देता हूं तो ऐसा समझिए ये तीनों जो शब्द हैं ईच, ईदर, नीदर, ये Adjective भी हो सकते हैं और ये प्रोनाउन भी हो सकते हैं। लेकिन ये जो एवरी है ये सिर्फ और सिर्फ Adjective ही रहेगा, और यहाँ पर ये एवरी लगा हुआ है, ये Adjective रहेगा तो Adjective का काम क्या है, किसी चीज को मतलब कि नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करना। अब इसके बाद तो कोई नाउन या प्रोनाउन लगा हुआ नहीं है, तो यहां पर इस एवरी को हटा के ईच लिखो या फिर एवरी वन लिखो, ईच लिखो या फिर एवरी वन लिखो, तभी बात बनेगी हमारे सामने। तो यहां पर आपके सामने सही आंसर हो जाएगा ईच ऑफ दीज स्टूडेंट्स। तो यहां पर ईच लगाना है, एवरी नहीं आएगा, एवरी स्टूडेंट करना पड़ेगा आपको। एवरी के तुरंत बाद नाउन लिखना पड़ेगा, और नाउन भी किस टाइप का होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए, वर्ब सिंगुलर होनी चाहिए, उसके बाद प्रोनाउन Adjective लिखेंगे वो भी हमारे सामने सिंगुलर होना चाहिए। तो यहां पर आपके सामने जो ईच लगाया, इसके बाद जो इस हैव शब्द का यानी हैव वर्ब का जो है ईच यहां पर सब्जेक्ट बन जाएगा। अब ये एक एक करके बात करता है, एक एक करके बात करता है, डिस्ट्रीब्यूट करके बात करता है। तो वर्ब भी किस तरीके की आएगी, सिंगुलर आएगी। तो हैव है यहाँ पे, तो हैव कट के यहाँ पर हैज आएगा। इस चीज को ध्यान रखना है, क्लियर। एक सेंटेंस और करते हैं। देखिए यहां पर लिखा हुआ है each boy who had not attend all the workshop were fined. तो अगर मैं बात करूं ईच इस शब्द की, तो ये हो गया आपके सामने डिस्ट्रीब्यूटिव, Distributive Adjective. क्यों है? क्योंकि इसके तुरंत बाद एक नाउन आ रहा है, तो ये आपके सामने यहां पर हो गया सब्जेक्ट। ये इस बार ये बॉय जो है ये सब्जेक्ट है, ये इसको क्वालिफाई कर रहा है। हु ये है रिलेटिव प्रोनाउन, इसको रेफर कर रहा है, इस बॉय को रेफर कर रहा है, ठीक है। अब यहां पर ये हेड जो है, ये जो हेड जो है ये आपके सामने helping verb, not attended, attended है मेन वर्ब, नोट इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन इसको बोलते हैं। Attend all the workshop, all the workshop, ये हो गया आपके सामने ऑब्जेक्ट। ऑल इसको क्वालिफाई करने वाला क्वांटिटेटिव Adjective है, ये भी Adjective है, और द हमारे सामने आर्टिकल है। ये वर्ड जो है ये आपके सामने हेल्पिंग वर्ब है, ये फाइंड जो है ये मेन वर्ब है। आप देखिए ये आपके सामने मेन वर्ब आ गई, तो इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ है, ये हु है, ये सब्जेक्ट बना हुआ है, ठीक है। इन ये भी एक वर्ब है, ये भी एक वर्ब है, इनका सब्जेक्ट क्या है, ये हु है। लेकिन ये जो वर्ब आई हुई है हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब, इनके लिए सब्जेक्ट कहाँ है, इनके लिए सब्जेक्ट है भाई ये बॉय, ये बॉय है यहाँ पे सब्जेक्ट। और बॉय अकेला है या प्लूरल है, भाई प्लूरल नहीं है, ये सिंगुलर है, यानी बॉयज होता तो प्लूरल होता, यहाँ पे अकेला बॉय लिखा हुआ है। अकेला बॉय क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि ईच इससे पहले लगा हुआ है। तो यहाँ पर ईच बॉय ये सिंगुलर को दर्शा रहे हैं, तो यहाँ पर वर्ब की जगह क्या आएगा, यहाँ पर वर्ब की जगह आएगा वॉज।
तो ये होता है कॉन्सेप्ट आपको समझाने का। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये Distributive Adjective भी समझ में आ गया होगा कि इसको हम यूज कैसे करते हैं। तो ईच, ईदर, नीदर, एवरी ये आ जाए तो इनके बाद जो नाउन आएगा वो सिंगुलर लगाना, और एवरी जो है वो Adjective ही होता है, वो आप प्रोनाउन नहीं बना सकते। जैसे ईच को आप Distributive Adjective बोल सकते हो, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन भी बोल सकते हो, लेकिन एवरी को आप Distributive Adjective ही बोलोगे, उसको आप डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन नहीं बना सकते। क्लियर? खैर उम्मीद करता हूं कि पूरा कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज इस चैनल को भी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.